हेलो गाइस, आज की वीडियो में मैं एक बहुत मतलब बहुत बड़े साइज की आरसी कार की अनबॉक्सिंग और टेस्टिंग करने वाला हूं। शायद ही इतनी बड़ी कार आप लोगों ने आज तक देखी होगी। ये मेरी आज तक की सबसे बड़ी आरसी कार होने वाली है गाइस। इसका नाम है monster jam El Toro R C car. चलो गाइस, इसकी फाइट आज मैं कराने वाला हूं हमर मॉन्स्टर कार के साथ। आज दोनों के बीच में एकदम तगड़ी वाली फाइट होने वाली है। चलो गाइस, पहले इसको अनबॉक्स करते हैं। ओपन कर लेता हूं यहां से। दोस्तों आपने अभी तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो यार फटाफट से लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी जरूर दबा देना। यार बॉक्स को मैं यहाँ से ओपन कर लिया हूँ। इसको मैंने खरीदा था अमेज़न से। अगर आप भी खरीदना चाहते हो तो इस वीडियो पर क्लिक करो, इधर आपको व्यू प्रोडक्ट दिखाई देगा, उसके ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे इसका Buy Link आपको मिल जाएगा। चलो गाइस, अभी मैं निकालने वाला हूँ हमारी monster jam El Toro R C car को। यार ये थोड़ी सी ज्यादा ही भारी मेरे को लग रही है, यहाँ से मैं इसको निकाल लेता हूँ। ओ my God, उतनी भी ज्यादा भारी नहीं है गाइस। यार सच में इसका साइज जो है बहुत ही ज्यादा बड़ा है। ये देखो गाइस, इसके साथ मिलता है इस तरह का रिमोट। रिमोट का साइज देखो यार बहुत ही छोटा दे रखा है। यहाँ पर एक जॉयस्टिक है, इधर एक जॉयस्टिक है। सामने के व्हील्स को ट्रिम करने के लिए दो बटन्स मिल जाते हैं। यहाँ पे ऑन ऑफ स्विच है। इसके साथ एक और चीज मिलती है, ये है इसकी यूजर गाइड। कार बहुत ज्यादा बड़ी है और बहुत ज्यादा यूनिक है, इसलिए इसको पढ़कर ही हम लोगों को चलाना पड़ता है गाइस। ये शायद इसका कुछ वारंटी कार्ड होगा यार। इस तरह के पैकिंग में मिल जाती है हमें monster jam El Toro R C car. यहाँ पर ये जो कार है बहुत ज्यादा लाइट कंस्ट्रक्शन में बनाई गई है। अल्टीमेट परफॉर्मेंस के लिए यहाँ पर इसके क्या क्या मेन फीचर्स है सारी चीजें हम लोगों को देखने को मिल जाती है। इसके साथ यू एस बी चार्जिंग भी मिल जाती है। यहाँ से इसकी जो पैकिंग है मैं हटा देता हूँ। यार पैकिंग इन लोगों ने बहुत बेकार दे रखी है, मेरे को ऐसा लग रहा है। एक बार इतनी बड़ी कार को इन लोगों ने बस इतनी छोटी सी पैकिंग दी है। तो ये आ गई गाइस हमारी कार। अभी देखो यार इसके क्या क्या मेन फीचर्स है मैं आपको दिखाता हूँ। देखने में ये कार एक बुल की तरह दिखाई देती है। ऊपर की तरफ यहाँ पर दो सींग लगे हुए हैं उसके, और ये पूरी तरीके से मूवेबल है। इतने ज्यादा बड़े व्हील्स मैंने आज तक कोई भी कार के अंदर नहीं देखे। और ये व्हील्स आ जाते हैं बी के टी की तरफ से। यहाँ पर है इसके सस्पेंशन, इनका साइज देखो यार कितना ज्यादा बड़ा दे रखा है। और ये कार टू व्हील ड्राइव है। यहाँ पे मॉन्स्टर जैम बोल के लिखा है। यहाँ पर थोड़ा सा एम्प्टी स्पेस मिल जाता है गुड्स वगैरह कैरी करने के लिए। यार इसके वजन के हिसाब से मेरे को लग रहा है कि इस कार को जो है हम लोग पानी में भी चला सकते हैं, इतनी ज्यादा हल्की फुल्की मेरे को ये लग रही है। ऊपर से इसके जो व्हील्स है Styrofoam में डिजाइन किए हुए हैं, इस वजह से बहुत ही हल्के फुल्के व्हील है। और इसके ऊपर यहाँ पे देखो रबर की ग्रिप भी लगाई गई है ताकि हम लोग इसको ऑफ रोड में और रोड पर भी सही तरीके से चला सके। ये मेरे पास एक और monster jam grave digger R C car है। आपको पता होगा ये कार बहुत ही मस्त वाले स्टंट वगैरह करके दिखा सकती है। इस कार के सामने मैं इसका साइज आपको बताऊं तो देखो इसके व्हील जितनी बराबर भी नहीं है monster jam grave digger R C car, इतनी ज्यादा बड़े साइज की कार है गाइस ये। अभी अनबॉक्स करते हैं हमर मॉन्स्टर कार को। ये देखो यार यहाँ से मैं इसको निकाल रहा हूं।
यार ये भी जो कार है बहुत ज्यादा बड़े साइज की है। वीडियो में बहुत ज्यादा मजा भी आने वाला है गाइस। ये देखो मैंने इसको निकाल लिया है, इसका साइज देखो। और ये कार सच में बहुत ज्यादा भारी भरकम भी है। फिलहाल इसको मैं रखता हूँ साइड में। इसके साथ हम लोगों को मिलती है जायरो सेंसर वाली स्टीयरिंग। देखो यार, देखने में एक रियल स्टीयरिंग जैसी ही दी गई है। यहाँ पर दो गियर्स हम लोगों को मिल जाते हैं कार को टर्न कराने के लिए। यहाँ पर दो बटन मिल जाते हैं। इसकी बैटरी भी बहुत ज्यादा भारी भरकम होती है। ये रही इसकी बैटरी, नौ पॉइंट छह वोल्ट आठ सौ एम एच की बैटरी है और बैटरी को चार्ज करने के लिए चार्जर भी है। अभी दोनों कार्स को मैंने साइड बाय साइड रख दिया है, आप खुद देख सकते हो गाइस मॉन्स्टर जैम एल टोरो अपनी हमर आरसी कार के मुकाबले में कितनी ज्यादा बड़ी है। अगर ये दो कार्स को मिलाएंगे तो गाइस ये एक कार बनेगी। बैटरी कंपार्टमेंट यहाँ पर देखो गाइस, इसका बैटरी कंपार्टमेंट है, यहाँ पे इसका ऑन ऑफ स्विच है। ये रहा इसका चार्जर। हम लोग इसको कोई भी चार्जर के अंदर लगाकर डायरेक्ट इस कार को चार्ज भी कर सकते हैं। इसके ऊपर अच्छी खासी ग्रिप मिल जाती है और ये जो व्हील्स है पूरे के पूरे रबर के बने हुए हैं और ये Styrofoam के बने हुए हैं। चलो दोस्तों अभी चलते हैं बाहर, फटाफट से कराते हैं दोनों के बीच में फाइट। देखते हैं दोनों में से कौन है सबसे ज्यादा पावरफुल आरसी का। Let's go and fight. Okay guys, मैं आ चुका हूं बाहर। सबसे पहले टच करने वाला हूं monster jam El Toro R C car को। इस कार के अंदर इतनी ज्यादा पावर है कि देखो यार, इसको मैं थोड़ा सा मूव कर रहा हूं तो ये इस तरह से जंप करने लग रही है। चलो इसको फटाफट से चला के भी देख लेते हैं। ओ my God यार, कार इतनी ज्यादा बड़ी है पर इसका टर्निंग रेडियस देखो यार कितना ज्यादा कमाल का दे रखा है। कंट्रोलिंग बहुत ही ज्यादा औसम है इस कार के अंदर। अभी तक मैं इसको थोड़ा सा स्लो स्पीड पे चला रहा था, अभी एकदम हाई स्पीड पे चला के देखते हैं गाइस किस तरह से कंट्रोल होती है ये कार। हाई स्पीड पे चलाने में भी काफी ज्यादा मजा आ रहा है गाइस और बहुत ही आसानी से ये कार कंट्रोल भी हो रही है। इसके ग्रिप बहुत ही अच्छी दे रखी है व्हील्स के अंदर। दूर जाकर ब्रेक लगा के भी देख लेता हूं गाइस, भाई साहब एकदम कमाल के ब्रेक्स दे रखे हैं। अभी हमर मॉन्स्टर कार को भी टच करके देख लेते हैं। हॉर्न वगैरह एकदम मस्त तरीके से बजने लगता है इस कार के अंदर। मैंने इसका जायरो सेंसर ऑन कर दिया है। अभी डालते हैं इसको फर्स्ट गियर में। गियर लगा दिया मैंने। देखो जैसे ही मैंने इसको फर्स्ट गियर में डाला है कार अपनी चलने लगी है। और इसका जायरो सेंसर भी देखो गाइस बहुत कमाल तरीके से काम करता है। जिस तरफ मैं स्टीयरिंग टर्न कर रहा हूं अपनी जो कार है बहुत ही आसानी से उस तरफ टर्न हो रही है। काम करते हैं, इसका जायरो सेंसर मैं आपको बंद करके भी दिखा देता हूं। बंद कर दिया मैंने। अभी देखो यार रिमोट के ऊपर दो बटन आपको दिख रहे होंगे, इससे भी हम लोग जो है इसको टर्न करा सकते हैं। यहाँ पर देखो गाइस काफी ज्यादा कमाल तरीके से ये कार काम कर रही है। इसके भी ब्रेक्स बहुत ऑसम तरीके से लगते हैं, पर कंट्रोलिंग जो है गाइस मेरे को मॉन्स्टर जैम एल टोरो की बहुत ज्यादा गजब की लगी। अभी कराते हैं इन दोनों के बीच में रेस, देखते हैं दोनों में से कौन है सबसे ज्यादा फास्टेस्ट आरसी कार। अभी देखते हो हमारे कार आगे जा रही थी, अभी मॉन्स्टर जैम ने इसको टेक ओवर कर दिया, आगे की तरफ ये निकल चुकी है। इसके व्हील्स बड़े होने के कारण देखो गाइस ये कार चलते वक्त बहुत ही ज्यादा गजब की दिखाई देती है। इसकी टॉप स्पीड जो है चालीस किलोमीटर पर आवर तक जा सकती है। अपनी हमर कार देखो यार बहुत ज्यादा पीछे रह गई है। क्लियरली इस रेस को मॉन्स्टर जैम आरसी कार जीत चुकी है बहुत ही आसानी से। अभी मॉन्स्टर जैम को मैं ऑफ रोड में टेस्ट करने वाला हूं। सबसे पहले इसको कीचड़ में टेस्ट करूंगा गाइस। ये क्या हो रहा है गाइस, यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि ये कीचड़ के ऊपर तैरने लगी है, जैसे कि देख सकते हो गाइस बिल्कुल भी पानी के अंदर डूब नहीं रही है भाई साहब। एक काम करते हैं, इसको सीधा तालाब के अंदर लेके जाते हैं गाइस, यहाँ पर टेस्ट करेंगे प्रॉपर तरीके से। ये जो कार है अपनी तैर सकती है यानी। ओ my God, यहाँ पर देखो गाइस, इसके Styrofoam के व्हील्स होने के कारण ये कार पूरी तरीके से एम्फीबियस वाटरप्रूफ हो चुकी है। यार इतना ज्यादा गहरा पानी है, अपनी कार जो को बिल्कुल भी यहाँ पे डूब नहीं रही है। पीछे के व्हील्स जो है इसको बहुत ज्यादा हेल्प कर रहे हैं पानी के ऊपर भी चलने में। ओ my God guys, ये क्या कार बना रखी है यार इन लोगों ने। इसके सामने के व्हील जो है इसको थोड़ा सा डायरेक्शन देने में भी यहाँ पर हेल्प कर रहे हैं। अगर इसके चारों व्हील्स एक साथ काम करते तो गाइस यहाँ पर तो भाई कमाल ही हो जाता। अभी सेम प्लेस में हमर मॉन्स्टर कार को भी मैं आपको टेस्ट करके बता देता हूँ। देखते हैं गाइस ये किस तरह से चल पाती है कीचड़ में। देखो यार इस कार के ऑलमोस्ट आधे व्हील्स पानी के अंदर डूब चुके हैं। ये कार भी जो है बहुत ऑसम तरीके से पानी के चल सकती है। दोनों के बीच में यहाँ पे टाई हो चुका है। अभी दोनों की आमने सामने वाली फाइट कराते हैं गाइस, देखते हैं पुशबैक में दोनों में से कौन जीतता है। टक्कर क्या जोरदार हुई है दोनों के बीच में, देख सकते हो। यहाँ पर अपनी monster jam R C car Hummer R C car के ऊपर भारी पड़ती हुई लग रही है, क्योंकि इसके व्हील्स बहुत ज्यादा बड़े हैं। इसके व्हील्स के मदद से देखो यार ये बहुत आसानी से हमर मॉन्स्टर कार को हरा चुकी है पूरी तरीके से। अब एक काम करते हैं इस दोनों के बीच में टग ऑफ वॉर भी करा के देख लेते हैं इस बार कौन जीता। यहाँ पे दोनों के बीच में लड़ाई चालू हो चुकी है। यहाँ पर तो मेरे को यकीन नहीं हो रहा है, Hummer R C car monster jam R C car को थोड़ा थोड़ा घसीट के लेके जा रही है। देख सकते हो गाइस यहाँ पर इसको एकदम मस्त तरीके से ग्रिप मिल चुकी है। वहीं दूसरी तरफ अपनी मॉन्स्टर कार को बिल्कुल भी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ग्रिप नहीं मिल पा रही है और ये बंद भी पड़ चुकी है गाइस। मेरे को लग रहा है कि ये ओवर हीट भी हो चुकी है, इस वजह से हमर मॉन्स्टर कार जीत चुकी है थग ऑफ वॉर में। अभी मॉन्स्टर जैम का क्लाइंबिंग टेस्ट भी करके देखते हैं गाइस। यहाँ पर साठ डिग्री की क्लाइंबिंग है और यहाँ पर बहुत बड़े बड़े गड्ढे भी है। अपनी कार के व्हील्स बड़े होने के कारण देखो यार बहुत ज्यादा आसानी से ये चले जा रही है, इसको कोई भी दिक्कत यहाँ पर हो नहीं रही थी। अभी देखो यार यहाँ पर थोड़ी सी ज्यादा ही क्लाइंबिंग आ चुकी है और यहाँ पर मिट्टी भी जो है ना गाइस थोड़ी सी ढीली मेरे को लग रही है, इस वजह से इसको जो प्रॉपर तरीके से ग्रिप नहीं मिल पा रही थी। अभी थोड़ा सा मैंने जैसे ही पावर बढ़ाया ये एकदम से आगे की तरफ निकल चुकी है, वापस से यहाँ पर ये फंस चुकी है। सेम टेस्ट करते हैं मॉन्स्टर हमर कार के साथ, देखते हैं गाइस ये यहाँ पर चल पाती है यानी, क्योंकि यार बहुत कम कार्स यहाँ पर चल पाती है। यहाँ पर देखो मॉन्स्टर हमर कार ऑलमोस्ट ऊपर जाने ही वाली थी, सेम जगह पर आकर ये भी फंस चुकी है, ये भी बिल्कुल आगे की तरफ मूव नहीं कर पा रही है। क्लियरली यहाँ पर मॉन्स्टर जैम आरसी कार जीत चुकी है। दोस्तों आप मुझे नीचे कमेंट करके बताओ आपको monster jam El Toro R C car पसंद है या फिर अपनी हमर मॉन्स्टर कार पसंद है, नीचे कमेंट करो गाइस फटाफट से अभी कभी। चलो अभी मैं दे देता हूँ शाउट आउट। पहला नाम आ जाता है साकेत, राजा, आर्यन, अंशुल, प्रत्यक्ष, राजीव, रुद्रांश, माधव, उस्मान, दिवांशु। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट। बाय दोस्तों।